नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं अभी तक बिग्यापन भी नहीं निकला है तो फिर आवेदन कहां से हो गया और फिर नियोकती कहां से हो गया चाई भासा की साभा में प्रधान मत्री की पहुशने से पहले ही मैदान खाली होने लगा लोगों को ढोकर लाया गया था हमारी सरकार ने हो भासा को आठोए और निसुची में सामिल करने के लिए केमिनेट निने लिया और मोधी जी कहते हैं कि यह मोधी की गरांटी है वही सारना धर्मकोट की गरांटी क्यों नहीं देते हैं प्रधान मंत्री नायंद मदी को यह बताना चाहिए, जातिय जनगनना तक कि घोसना नहीं की गई, पुर्व मुख मंत्री रखवरदास ने हर्मू मैदान में अंकीता नाम की एक लड़की के पिता को अपमान करने का काम किया था, इसके गवाह राज सभासांस दिपव प्रका एक हतास, निरास और पराजित अश्टार प्रचारक लोट कर चले गए, नहाय खाय के साथ महापरवचट आज से, रांची समेत राज्य भर में चार दिनों तक चलने वाला लोक आस्था का महापरवचट का अनुष्ठान नहाय खाय के साथ मंगलवार से सुरू होगा, पव वरती अश्नान के बाद अरवा चावल का भाद चन्ने की डाल और कद्दू की सबजी गरहन करेंगे, बतादे वरती बुद्धवार से खरना के साथ 36 घंटे का निरजला उपवास करेंगे, गुरुवार को अस्थ चलगमी और सुक्रवार को उद्यमान सुर्यों को अरग द अरवा चावल का भाद चने की डाल और कद्दू की सबजी बनाएंगे, इस महापरसाथ को तयार करने के बाद सबसे पहले वरती इसे गरहन करेंगे, इसके बाद परिवार के अने सदस भी गरहन करेंगे ग्रामिन छेतर में कार्य नहीं करने वाले CHO को बिरूद करवाई की त्यारी ग्रामिन छेतर में लोगों को सुलब स्वास्त उपलब्द कराने के लगतार समुधाईक स्वास्त पताधी कारियों की नियुक्ति की जा रही है मुख्य मंत्री ने बीते अगस्त में 365 और अक्टूबर में 478 में CHO को नियुक्ति पत्र सोपा था लेकिन पूर्वर से नियुक्त CHO के साथ साथ नो नियुक्त CHO भी स्वास्त ब्यवस्था के सुधार में योगदान देने के बजाए लागातार आंदोलन में जूटे है इस्थितिया है कि इनके काम नहीं करने से राष्ट्रिया अस्तर पर राजी की 26 धुमिल हो रही है इस वज़ा से इन पर करवाई की तयारी की गई है कारण यह है कि उस्मान आरोग मंदीर गैर संक्रामक रोग एवां इस संजीवनी जैसे महत्पुन स्वास्ते कारेकरमों की ओनलाइन डेटा इंटरी पोर्टल पर नहीं की जा रही है इन कारेकरमों में राजी की उपलब्धी न के बराबर दिख रही है जबकि इन कारेकरमों की ओनलाइन इंटरी करना स्थिये चो के कारेदायुत में सामिल है जारखन में आचार संगीता उलंगन के 31 केस 147 कोर जबते जारखन केस CEO केरभी कुमा ने कहा है कि राजम बिधान सबा चुनाव प्रचार सांतिपुन धंग से चल रहा है इसी बीच आदर्स चुनाव आचार संगीता के छिटपुट घटनाए भी सामने आ रही है अभी तक आदर्स चुनाव आचार संगीता उलंगन के आरोप में 31 प्रत्मी की दर्च की गई है जिसमें सुरदिक 18 मामले गठवा जिले में दर्च हुए है वही राची सिम्डेगा और रामगर जिले में दो-दो मामले दर्च हुए है जबकि सराय के लए धनबाद और पुर्वी सिम्भूम देवगार जामतर हाजारी बाग और पलामो जिले में एक-एक मामले दर्च किये गए अब तक राज्य में 147.80 क्लोर के अवयद समान और कैस जब्त किये गए है वे स्वो मोहर को धुरवा के निवाचन सदर में पत्रकारों से बाचित कर रहे थे बांगला देशी घुसपैठियों को जार्खन से करेंगे बाहर सिवराज सिंग चौहान बीजेपी के ज़ार्खन में राज सरकार के सनक्षन में बंगला देशी घुसपैठियों को सभी सुधाय उपलब्द हो रही है राज अभी भारी संकट के दोर से गुजर रहा है NDA की सरकार बनते ही चुन-चुन कर इन्हें बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा जामो और कांग्रेस भोट की राइनिती के लिए जार्खन और जार्खन वासियों की सुरक्षा से खिलवार कर रही है जार्खन को तबाह करने के आसरयंत है वहीं सिवराय सिंग चुहान ने कहा है कि एक गारादी संबर को सभी महिलाए कि खाते में गोगो दीदी योजना के कई सो रुपए पहुँझ जाएंगे NDA सरकार 31 सो रुपए समर्थन मुले परधान की खरीद भी करेगी और इसका भोकतान 24 घंटे में होगा सभी का पक्का मकान बनेगा B.A.A. में पासबचों को दो वर्ष तक प्रती महाद 2000 रुपए भी दिये जाएंगे जार्खन के सभी संस्थान मतदान के दिन दे सव एतनिक आउकास जार्खन के CEO के रविकुमार ने सभी अध्योगिक और वानिजिक प्रती स्थानों यों अने सभी संस्थानों के नियोजुकों से कहा है कि वे अपने संस्थान में कारण सभी कर्मियों को मतदान के दिन यानि कि 13 और 20 नौंबर को मतदान के लिए सव एतनिक आउकास पेड लीव दे उन कर्मियों में दैनिक मजदूर भी सामिल है जो राजिक के पंजिकरित मतदाता है वेस्तों मुहर को स्राम विभाग के पताधिकारियों के साथ धुरुवा के नियोजित सदर में बैठा कर रहे थे CEO केर अभी कुमार ने कहा है कि जारकन विधान सव चुना दोयचोविस के दिन सव एतनिक आउकास के लिए स्राम विभाग दोरा पर चार परसार कराया जाए मद्दताओं को मद्दान के लिए जागरूप एवं प्रेडित भी करे ताकि मद्दान का अधिकार सुनेशित कराया जा सके निर्वाचन लोग प्रति निधित्व अधिनियम उनई सव एकाउन की धारा एक सो पहति स्खक के अनुसाद चुनाओ की दोर मद्दान दिवस को किसी भी कारूबार ब्यवसाय अध्योगी उपकरम या अनेकिस संस्थान में नियोजित प्रतेक ब्यक्ति को मद्दान के लिए सव एतिनिक अवकास प्रधान करने का प्रधान है प्रधान मंत्री मोधी गढ़वा में भीड देख गढ़वा में थे उनको सुनने के लिए जन सहलाब उमर पड़ा है भीड देख पिये मोधी भी गढ़वा नजर आए उन्होंने अपना अंग वस्तर लहराक और लोगों का भिवादन किया जरकर मिज़ान से बचुना दो है 24 के लिए परचार करने गढ़वा प्रधान मंत्री के रेली में उम्री भीडिक का अंदाजा इसी से लगाए जा सकता है कि भाजपा के दो विधायक पियेम की सभा में नहीं पहुँच पाए एक भाजपा नेता ने बताया है कि जानता गभरपूर समर्थन भातिया जनता पाटी को मिल रहा है युवाओ का उत्साह भी चरम पर है जारकर में पूर्ण बहुमत की एंडिये सरकार बनने जा रही है हम गढ़वा की सीटों पर जीत दर्च करेंगे भाजपा नेता ने कहा एक बिज़र समकल्प साबा में पिये मोधी को सुनने के लिए दूर दूर से लोग आया है गढ़वा से रहला तक जाम लगा है धनबाद में जमीन फटने से बना गोफ धनबाद के जोगता थाना चेतर के 11 नमबर हरीजन बस्ती में सोमवार के अहले सुबह दिल को दहला देने वाली घटना सामने आई है जब बस्ती के समीप अचानक जमीन फट गया और उससे आग की लपटे अचानक से बाहर निकलने लगी पूरे इलाके की तापमान से बदलाव हो गया है जिसके बाद लोग गर्मी से परिसान हो गए हैं और अपने घरों से बाहर निकल गये इस दरण पूरी बस्ती में अफरात अफरी का महोल पैदा हो गया सुबह की धूंद में भी लोगों को दीन का नाजारा दिखाई देने लगा वही भोधनसन से निकल रही जहरीली गैस के कारण लोगों को सांस लेने में भी दिक्कत होने लगी किसी को कुछ समाज में नहीं आ रहा था कि करे तो क्या करे सभी लोग सुरक्षित अस्थान की तलास में इधार उधर भाग रहे थे जब सुबह की किरने बाहर आई तो लोगों ने देखा कि बस्ती के स्थामी भोधनसन होई है जिससे आग की तेज लपेट निकल रहा है पीए मोधी ने दी सुविधा, सुरक्षा, इस्थीरता और सम्रेदी की गरांटी जारखन में पहले चरण के चुनाव के लिए अब कोछी दिन बचे हैं सीबीच बीजेपी के स्टार प्रचारक और पीए मोधी ने गढ़वा में जन्द सभा को समधित किया इस दोड़न उन्होंने बीजेपी के संकल्प पत्र का जिक्र करते हुए कहा बीजेपी जहारकन में चार गरांटी के साथ चुनावी मैदान में उत्री है उन्होंने कहा एक बीजेपी जारकन में स्विधा, सुरक्षा, इस्थीरता और सम्रीदी की गरांटी के साथ चुनाव लड़ेगी पीए मोधी ने कहा एक मतावों बहनों और बेटियों के कल्यान के जारकन बीजेपी संकल्प पत्र में कई संकल्प लाई है पीए मोधी ने गोगोदी योजना का जिक्र करते हुए कहा है कि इस योजना के तहत हर महिला को एकई 100 रुपे दिये जाएंगे वही चारकन में बीजेपी सरकार बनने के बाद 500 रुपे गय सिलेंडर देगी यही नहीं अगले साल से दिपावली और राक्षा बन्दन पर भी दो मुफ्त सिलेंडर देंगे पीएम ने कहा है कि बीजेपी के संकल्प पत्र रोटी बेटी माटी के समान सुरक्षाव सम्रीदी के लिए समर्पी था है चट के लिए बिहार जाने वाली ट्रेनों में भारी भील चट महापर्व को लेकर बिहार जाने वाली ट्रेनों में जवरजस्त भील हो रही है रेलवे स्टेशन यात्रियों से खचाखच भरा हुआ है मोरे एक्सप्रेस और पतना जाने वाली ट्रेनों में किसी स्रेनी में सी टूपलब्द नहीं है मोरे एक्सप्रेस में 4 से 6 नौवंबर तक सिलीपर और AC में 100 से ज़्यादा वेटिंग मिल रहा है वहीं पतना जाने वाली ट्रेन में भी 4-6 नौवंबर तक सिलीपर और A.C. में सी टुपलब नहीं है रविवर को रांची और हटिया स्टेशन से खुलने वाली इन दोनों रूट की ट्रेनों में काफी भीड रही यात्री टेन में चढ़ने के लिए मकसद करते दिखे सिर्फ समान लेकर बोगी में परवेश करते नजर आये हैं धनबाद में सलक हाज साथ तीन लोगों को पीक अपने कुछला धनबाद के गोविंदपूर जीटी रोड फकीर डिह के पास एक पीकप वैन ने एक महिला समय तीन बच्यों को बुरी तरह रौन दिया है जिसमें तीन की मौत घटना स्थर पर भी हो गई वहीं एक कोगंभीर अवास्था में इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया इस घटना के बाद गुसाय लोगों ने एने जाम कर दिया है और गालीयों की लंबी का अतार लगी हुई है मौके पर पुलिस पर सासन लोगों को समझाने का पर्यास कर रहे हैं जनकारी के अनुसार फकिर डिगाओ के जफर मनसूरी की 26 वर्षिय पुत्री रूबी खातून अपनी 8 वर्षिय पुत्री सिपत पर्वीन और 15 वर्षिय बहन जानवी उर्फ आयत पर्वीन परोसी दुर्गेश साह की पुत्री को ट्यूशन के रोड पार के लिए सोम और सुबद 7 बज़े अपने दरवाजे पर खड़ी थी सिसाई विधान सभा सीट पर 2000 के बाद लागातार दूसरा टर्म नहीं जित सका है कोई विधायक सिसाई विधान सभा 1951 में बना था या अनुसूचित जन जाती सीट है अब तक इस छेत्रे की जानता ने 17 विधायक चुनी है बता दे सिसाई विधायक के पहले विधायक बलिया भगत थे परन्तु जार्खन बनने के बाद कोई विधायक लागाता दूसरी बार चुनाव नहीं जित सका है क्योंकि सिसाई विधायक की जानता एक चुनाव के बाद दूसरे चुनाव में विधायक को हरा देते है इसलि थाकुर ने पहुंचाया अस्पताल गढ़वा जीले के मिराल थाना छेत्रे के एनेच पसतर पर लगमा के पास आटो ट्रक की टकर में पांच लोग घायल हो गाए घटना के बाद महोंके पर जामो परत्यास हिस्सा मंत्री मिसलेश ठाकुर पहुंचे और सभी घायलों को अप तुरंत अपनी गारी रोकी और अपने वाहन से घायलों को सदर अस्पताल ले गाए पूछे जाने पर मंत्री मिसलेश ठाकुर ने कहा है कि मैं कलपना सोनी की चुनावी सभा से वापस आ रहा था इसी दोरान नेन्वा मोड के पास टेंपो दुर घायल हो गए थे मैंने जिसका असर भी दिखने लगा है राजिके अधिकतर जीलों का नियूंतम तापमान बिष्ट डिग्री सेंसे से नीचे चला गया है अगले कुछ दिनों में इसमें एक से दो डिग्री सेंस और गिरावट का अनुमान है मुसम साफ रहने के काराण अधिकतम तापमान तीष् ते नीचे रहेगा बता दे राची का निमता मान भारकव चल रहे किश का ट्राइल पूरा नहीं हो पा रहा है अैसा इसलिए हो रहा है क्योंकि पुलिस द्वारा समय पर अभभीध के खिलाप कोट से जारी गर जमानती वरंट इस्तेहार और कुरकी का तामिल नहीं किया जाता है नहीं समय पर तामिश समंधी रिपोर्ट आदालत में सोपी जाती है जब पुलिस मुख्याले ने मामला हाई कोट से जूला देख इसे प्रात्मिकता में लेकर खेत प्रकट करते हुए सभी जिला के SP से रिपोर्ट की मांग की तब ही समय पर पुलिस मुख्याले को रिपोर्ट उपलब्द नहीं कराई गई पुलिस मुख्याले की रिकोर्ड के अनुसार हाई कोट SCMS के मेंबर सेक्रेटरी ने 4 अक्टूबर 24 को मामले में DGP को पत्र लिखा था इसमें विभी निय करवाय के निर्देश दिया जाए इस्टेट रोड साइकलिंग में रांची विजेता मेगा स्पोर्ट कॉम्पलेक्स में आयोजीत एगार हुई जार्खन राज्ये अस्तर ये सिनियर जुनियर वसब जुनियर रोड साइकलिंग परत्योक्ता सुमवर को संपन होगा जहाई इसमे 93 अंगों के साथ रांची की टीम विजेता बनी जब की 33 अंग के साथ वेस्ट सिंभूम की टीम उप विजेता बनी है इस परत्योक्ता में विभीन जीलों से 220 बालक बाली का महिलाव पूरुष खिलाडी सामिल हुए थे समापन समारों में मुख्य अति थी भूर आयस विभा के विशेश सचीव ससी प्रकाच जा विशिष्ट अति थी जहारखन उलम्पिक संग के महा सचीव डाक्टर मधुकांत पाठक और जहारखन एथलेटिक संग के सचीव एसके पांडे ने बिजेता टीमों खिलाडियों क को प्रुष्कित किया है इस औसर पर जहारखन साइकलिंग संग के महा सचीव सेलेंद्र कुमार पाठक उपाध्यक सुर्जीत कुमार भी मौजूद थे चमपई के आपमान के लिए जहमों को सजा देने का वक्त जहारखन में 13 नॉमबर को पहले चरगाचुनावाई सिवीस के अडवाग के बाद पीए मोधी चाईबा सा पहुंचे हैं पीए मोधी ने यहाँ अपना समोधन दे रहे हैं और पीए मोधी ने यहाँ जे में और कांग्रेस पर जम कर निशाना साधा पीए मोधी ने कहा है कि गरीबों का संग हरसो को मैंने जिया है 10 साल में 25 क्लोर लोग गरीबी रेखा से बाहर आये हैं हमारी सरकार बनी तो किसान का धान MSP पर 3100 रूपए प्रतिक इंटल देगी, वहीं कॉंग्रेस ने आदिवासी को गरीब रखने का काम किया है, जीन को कोई नहीं पूछता है, उनको मोधी पूछता है, धरती अबा जन जातिये ग्राम उतकर्स अभियान से 60,000 गाउं में आद आदिवासी की रोटी, बेटी, माटी को बचाना है, मेरा लंबा समय आदिवासी को देख कर गुजरा है, भारत को विक्सित करने के लिए महिला को ससक्त बनाना है, यह हम लोगों का वादा है, वहीं गोको दिदी जोईना महिलाओं का समान करेगी, दुनिया में नर्सिंग क बड़ी मांग है, जिसके लिए भाजपा नर्सिंग ट्रेनिंग मुप्त में देगी, जामो कंग्रेस ने वादा पुरा नहीं किया है, इसलिए दूसरे राज में युवाओं ने पलान किया, पांच साल में जारकन की हर परिक्षा में पर लिक हुई है, गढ़वा में मुख लोगों से केंटिरपाठी के पक्ष में वोट देने की अपील की है, मुख्यमंत्री इंडाक्टेंगा विधान सभाग भंडरिया, परखंड मुख्याले के हाइज स्कूल में कंग्रेस उम्मिद्वार केंटिरपाठी के पक्ष में जन सभाग को समधित किया, सीम ने सरकार द्वारा सुरू किये गा मैया समान योईना समित अन जन कल्यानकारी उजनाओ के समध में मद्दताओ जनकारी दी और महागट भंदन उमिद्वार के पक्ष में वोट देने की अपील की है, योगी आदित त्यनाथ आज आएंगे कोडार्मा, उतर परदेश के मुख्यमंत् बहार डोम चांच के सीम हाई स्कूल मैदान में होगा, सबाग शुरू आज सुबा 10 वए से होगी, इसमें कोडार्मा बिधान सबागे करता होनेता के अलावे बरही और बरकर्टा बिधान सबागे मंदल करकरता भी सामिल होंगे, काकरम को लेकर व्यापक तोर पत्यारी की जा रही है, बड़े से मंच के अलावे करीब 10,000 लोगों के बैठने की वेवास्ता भी की जा रही है, जारखंडियों को उनका अधिकार कब मिलेगा, सियम हेमांत, प्रधान मंत्री नायंद मोदी के जारखंड दौरे को लेकर मुख्र मंत्री हेमांसुरे ने एक बार फिर जारखंडी हक अधिकार की बात प्रधान मंत्री की समक्ष रखी है, हेमांसुरे ने एकस पर पोस्ट कर कहा है कि हो मुंडारी कुडूक, उर्वा और भासा को आठवी अनिसुची में सामिल करने के लिए केंद्र सरकार को पत्र लीकर आगर किये हुए चार वल्ड स्याधिक समय हो गया, लेकिन अब तक आधिवासियों की भासा को संड़क्षन प्रधान करने की पहल केंदर सरकार द्वारा नहीं की घए, आखिर कप तक जारकन की अधिवासी अपनी पहचान सुरक्षीत करने के लिए संगःस करते रहेंगे, क्या केंद्र सरकार आधिवासियों को अधिकार नहीं दे सकती प्रधान मंत्री जारकन आया है ऐसे में यहां कि अधिवास योग उनकी पहचान और अधिकार देने की किरिपा करें प्रधान मंत्री जारकन योग उनका अधिकार कप दे रहे हैं हैं हमाल सुर्य ने कहा है कि प्रधान मंत्री के जारकन दोरे के अहसर पर बिनेवता फुरुवक उनसे आगरह किया गया है कि कोईला कम्पनियों दोरा राज्यका बकाया एक लाग छातिस एरकलोर भुकतान करने की किर्पा करें धन्यवाद